दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबा दें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनस आइडियाज और नए-नी जैनकारी के वाला खेल बताने जा रहा हूँ नोटबुक मेकिंग बिजनस के बारे में नोटबुक की डिमांड हमेशा बनी रहती है क्योंकि यह हर घर में यूज होता है और इसे स्कूल चायल्ड से लेकर कॉलेज में पढ़ने वाले लोग भी यूज करते हैं तो इस वीडियो में हम आपसे डिसकूस करें कि नोटबुक मेकिंग बिजनस से एलेटेड टॅपिक जैसे इस बिजनस के लिए हमें कितना स्पेस चाहिए, इस के लिए कौनसे मेशिन की जुरुत पढ़ती है के लोन कहां से मिल सकता है कि इपनी सबसेडिय मिलती है इस सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस business को करने के लिए हमें कितने space की जुरत होती है अगर आप manufacture unit लगा करके start करना चाहते हैं तो आप कम से कम इसके लिए कम से कम 30 गज जगर की जुरत होगी अब हम बात करते हैं मशीने बम raw materials की इस business में 14 की मशीने यूज होती है पहला stitching machine, दूसरा cutting machine, तिसरा squaring machine और चौथा packaging machine stitching machine में manual और automatic दोनों होता है पहले raw materials जो यूज होता है वो होता है rule paper और notebook cover अगर आप गत्ते बाली बनाना चाहते हैं तो उसके लिए गत्ता यूज होता है इस business में आती है ये company सारी चीज़ा अबरेबल कराती है तता machine चिलाने की 10 भी प्रोवाइड करती है अगर आप बड़े लेबल पर इस business को start करना चाहते हैं तो सारे machine वो raw materials को लेकर करके कम से कम 6 से सारे 6 लाक में machine और इस तरह कुछ ही समय में notebook बनके बिकने के लिए तयार हो जाती है 15 से 20 मिनट के अंदर कम से कम 6 से 8 कौपिया बनके तयार हो जाती है कौपी बनके तयार हो जाने पर इसे अवशक्ता अनुसार पैक करना पड़ता है यदि पैकिंग की बात की जाए तो इसे wholesale अत्वा retail के रूप में पैक किया जा सकता है wholesale में पैक करने के लिए बड़े पैकिट्स बनाए जा सकते हैं बड़े बड़े बैक्स में डीलर को अवशक्ता के अनुसार कौपी पैक किया जा सकता है यदि retail में अपना ब्रैंड सीधे सीधे उतारना चाहते हैं तो इसके प्रती टाकिट्स 6 कौपी का पैक बनाए और विभिन स्टेशनरी दुकानों पर जाए और उनको अपनी कौपियों के rates बताकर आप अपनी कौपियां बेच सकते हैं आपका बिजनस अगर चलने लगे तो उसे साबसे आप अपने मसीनों को बढ़ा करके आप अपने production को बढ़ा सकते हैं इसकी बात आती है license की बात कि इस business के लिए कौन-कौन सा license की ज़रुक परती है तो इस business को शुरू करने के लिए आप अपना brand बना कर बेचना चाहते हैं तो brand registration कराना होगा आप बिना brand के भी note को market में बेच सकते हैं इसके लिए आप उत्यों का अधार में अपने company को register करा सकते हैं आप Company Registration करा सकते हैं बिना Company Registration करा है भी इस काम को शुरू कर सकते हैं बागी बात रही GST के GST के जुरुता परती है जब आपका टार नुबर 20 लाग से उपर चला जाता है उसके नीचे GST में Registr कराने की कोई जुरुत नहीं परती है तो आप बिना GST के भी इस business को start कर सकते हैं इसके आगे हम बात करते हैं कि इसकी marketing जो हम product बनाएंगे उसकी marketing कहां करेंगे तो marketing करने के लिए अगर आप wholesaling करते हैं तो wholesaler से contact करना होगा और अगर आप retailing करना चाहते हैं तो आपको bookseller से contact करना होगा जेनरल स्टोर से contact करना होगा किराना स्टोर से contact करना होगा अगर आप manufacturing unit लगाकर के अपना business start करना चाहते हैं तो आपको wholesaler से contact करना होगा अगर आप ज़्यादा order चाहते हैं इंडिया मार्ट, trade इंडिया आप just style में संपर कर सकते हैं और इन सब को करने के बाद आप अपना business start कर सकते हैं इसके लिए आप एक अपना marketing start रख सकते हैं जो market को देखेगा और कम से कम दो लेवर की जड़त पड़ेगी जो notebook बनाने में machine को handle करते हैं चुकर notebook की demand market में बहुत ही ज़्यादा होती है इसे आप rural areas पे start करें या urban areas पे start करें सारी जवापे इसकी demand बहुत ज़्यादा होती है जहां तक loan और subsidy की बात है आप सरकार की website PMEGP Google में type करें उस site खुल जाएगी वहाँ पे आप इस business related loan के बारे में देख सकते हैं कि इसमें कितना loan मिल सकता है कितनी subsidy मिलती है और business loan के लिए आप अपने नजदी के bank में जाके contact कर सकते हैं उसे बात कर सकते हैं कि हमें loan की जुरत है तो हमें इसके लिए कौन-कौन से document की जुरत पड़ीगी आप सारे documents available कराएं उसके बाद आपको bank से business loan मिल सकता है इसमें जदा training की भी जुरत नहीं परती है एक दिन के training इसके लिए काफी हो सकता है तो अभी हमने आपको दिखाया कि इसमें कितने machine उज़ होती है और ये कैसे कैसे काम करती है इस business को करना बहुत ही आसान है आप कहीं पे भी इस काम को सुरू कर सकते हैं इसके लिए तीन ब कर सकते हैं और इसमें अच्छा खासा मुनाफ़ा कमा सकते हैं दोस्तों अगर आपको कुछ भी पूछना हो इस वीडियो के बारे में आप हमारे comment box में पूछ सकते हैं हम आपकी मदद करने के लिए हमेशा ही तैयार है हमारे वीडियो को like करें share करें आप सब्सक्राइब नेवडियो साथ तब तक के लिए जहिंद वं दिमात्रम्